नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ और मैंने आ, दो कंपनी के ऊपर ऑलमोस्ट ट्रेड ले चुका हूँ और कहाँ पे ट्रेड लिया वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए इस चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो सबसे पहले देख लेते हैं कंपनी कौन सा है। फर्स्ट जो कंपनी उसका नाम है टाटा टेक्नोलॉजीज लिमिटेड, जिसको हम लोग अ, टा, टाटा मतलब टाटा टेक्नो TATA TECH नाम से जानते हैं। तो टाटा टेक्नोलॉजीज के आईपीओ हाल ही में अ, 2023 में नवंबर मंथ में आया था और नवंबर का एंड ऑफ नवंबर में आया था और उसके बाद जब से लिस्टिंग हुआ तब से लेकर कंपनी लगातार गिरते चले जा रहे हैं, क्योंकि लिस्टिंग गेन इसका बहुत शानदार देखने को मिला था। Almost 1.5 times company return generate करके दिया था आईपीओ के दिन। तो उसके बाद देखिए लगातार लगातार कंपनी गिरते चले जा रहे हैं और अभी जो सिचुएशन है कंपनी का, 1400 से कंपनी का प्राइस बन चुके हैं one ninety, one thousand ninety eight के आसपास। तो देखिए प्राइस मैटर नहीं करता है किसी कंपनी के ऊपर कि प्राइस कितना है, मैटर करेगा कंपनी का परफॉर्मेंस कितना है। अभी क्वेश्चन ये आएगा कि सर कंपनी के ऊपर तो लगातार करेक्शन देखने को मिला और मैंने आपको ये भी बताया कि यहाँ पे एक रेंज क्रिएट हुआ है, इस रेंज के अगर नीचे चला जाए तो एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से बना, ऊपर साइड में जाने का कोशिश किया, फॉल हो गया, फिर से ऊपर गया, फिर से फॉल हो गया। तो यहाँ पे देखिए एक बार अगर इस लेवल को रिटेस्ट करे, अगर फिर से डाउन साइड में जाए तो एक बड़ा सा फॉल देखने को मिल सकता है। अभी कितना गिरेगा इसका कोई तो पता नहीं है, क्योंकि प्रीवियस तो कोई लेवल है ही नहीं, क्योंकि इसका जो लो था, जो इसका लो था उस लो को भी कंपनी आ, आ, मतलब लो से भी कंपनी नीचे चल रहा है, तो इसका मतलब कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज है। अभी क्वेश्चन ये आएगा कि कंपनी के ऊपर जो रिजल्ट आया था 25 तारीख को, क्या रिजल्ट ठीक ठाक नहीं था? चलो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। रिजल्ट के बारे में चर्चा करूँ, कंपनी के ऊपर जो रिजल्ट आया था, कंपनी का जो सेल्स है वो ठीक ठाक देखने को मिला। पिछले सालों की तुलना से कंपनी का सेल्स अच्छा दिखा और क्वार्टर के बेसिस में भी कंपनी का सेल्स अच्छा हुआ। और एक्सपेंस कंट्रोल करने के बाद कंपनी का net profit year of year basis में और क्वार्टर क्वार्टर बेसिस में दोनों में ही अच्छा खासा देखने को मिले। अभी क्वेश्चन ये आएगा कि इस कंपनी के ऊपर तो परफॉर्मेंस तो ठीक है, तो प्रॉब्लम कहाँ पे है? प्रॉब्लम कुछ नहीं है, प्रॉब्लम एक्चुअली कंपनी के ऊपर प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है। तो जो लोग बाइंग करके रखे थे तो उससे कई गुना ज़्यादा लोग सेल अप कर रहा है, तो सेल अप जब होंगे तो कंपनी के ऊपर तो करेक्शन होगा। तो जो आप देखेंगे तो कंपनी का R O E, return of equity, return of equity देखिए किस तरीके से 20 से 30, 17 टू 20% के आसपास रिटर्न ऑफ इक्विटी देखने को मिला। नेट मार्जिन कितना बना, करीबन 14% के आसपास। और एवरेज नेट मार्जिन के बारे में बात करें तो 12 से 15% के आसपास एवरेज मार्जिन देखने को मिला। और आर ओ सी देखेंगे तो कंपनी के 26% के आसपास देखने को मिला। डेप्थ के बारे में बात करें तो डेप्थ एकदम जीरो के आसपास है। तो कहने का मतलब है कि कंपनी के ऊपर जो परफॉर्मेंस लेवल है वो आपको बेस्ट तरीके से देखने को मिलेगा। तो फिर भी क्यों गिरा है? क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ कंपनी का प्रॉफिट बुकिंग सिचुएशन चल रहा है, तो उसमें गिरा-, गिरावट तो होगा ही।
बाकी देखिए इस कंपनी का जो बिजनेस है उस बिजनेस में एक चीज़ों को देखेंगे तो पूरा का पूरा company engineering research and development के ऊपर काम करते हैं हंड्रेड परसेंट। उनमें से कंपनी का सर्विसेज ऑटोमोटिव के ऊपर 66 परसेंट, टेक्नोलॉजी सर्विसेज के ऊपर 17 परसेंट और बाकी जो सर्विसेज अदर सेक्टर है उसके ऊपर 15 परसेंट कंपनी बिजनेस कर रहा है। और सबसे बड़ी बात इस कंपनी का जो मेन बिजनेस है, सबसे ज़्यादा कंपनी का जो जो कंपनी के कस्टमर बेसिस है, सबसे बड़ा कस्टमर है टाटा मोटर्स। और टाटा मोटर्स वो भी कौन सा, जेएलआर मतलब जैगुआर एंड लैंड रोवर, जो टाटा मोटर्स के सबसे बड़े ऑटोमोबाइल्स कंपनी है और सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाला काम कंपनी है। तो उस कंपनी के ऊपर टोटली काम कर रहे हैं कौन, टाटा टेक्नोलॉजीज। तो इस हिसाब से देखा है तो कंपनी में एक हाई ग्रोथेबल सिचुएशन तो ऑब्वियसली फ्यूचर में बन सकता है, जहाँ पे नॉर्थ अमेरिका में थर्टी परसेंट, इंडिया में थर्टी परसेंट, यूके में ट्वेंटी सिक्स परसेंट, साथ ही साथ यूरोप में एट परसेंट और अदर्स में कंपनी के ऊपर फोर परसेंट कंपनी बिजनेस कर रहा है। तो ऑल ओवर ग्लोबल मार्केट में लोकेशन वाइज देखा है तो इंडिया और अमेरिका में सेम टू सेम बिजनेस चल रहा है। तो बाकी इस कंपनी के चार्ट देखकर आप डर मत जाना कि हाँ चलो शेयर में बड़ा फॉल हो गया, कंपनी बेकार हो गया, बिल्कुल नहीं। कंपनी का तो परफॉर्मेंस ठीक है, अभी प्रॉफिट बुकिंग होगा तो वो करेक्शन तो होंगे ही, क्योंकि मार्केट के नेचर है, उस नेचर के बेसिस में कंपनी गिरते रहेंगे। अभी देखा जाएगा कितना दूर तक गिर सकता है। बाकी जब कोई सिचुएशन बनेगा तो मैं आपके साथ जरूर वीडियो शेयर करूंगा। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है सुजलॉन। सबसे पहले मैं सुजलॉन के ऊपर एक एंटी बना है और वो एंटी में कहाँ पे लिया वो सबसे पहले दिखाना चाहूँगा, उसके बाद कंपनी के परफॉर्मेंस दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं एंटी के बारे में चर्चा करूँ तो आप देखेंगे तो पहले जब कब बना था तब मैंने आपको वीडियो बनाकर शेयर किया। ये बहुत दिनों तक यहाँ पे एक होल्ड करने के बाद यहाँ पे क्या बना, यहाँ पे एक कप बना। कप बनने के बाद यहाँ पे क्या बना, एक यहाँ पे एक शोल्डर बना, सॉरी एक हैंडल बना, फिर से एक हैंडल बना। तो पहले देखिए यहाँ पे कप और विथ हैंडल पैटर्न्स के बाद यहाँ पे ब्रेकआउट होता है और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी कंपनी यहाँ पे दे चुके हैं। अभी देखिए जो एंटी लेवल्स बना है उस एंटी लेवल से अगर टारगेट तक देखूँ तो 26% के आसपास टारगेट मुझे मिलने का चांसेस है। देखिए मिलेगा क्या नहीं मिलेगा वो तो बाद में पता चलेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई 100% गारंटी तो नहीं होता कि आपको मिलेगा ही करके। आपको हमेशा सारे चीज़ों को प्रेडिक्शन करके चलना पड़ेगा। बाकी आ, आप समझदार है, समझदारी से काम करिए। सिर्फ सुजलॉन के बारे में एक ही बात कहूँगा कि कंपनी का जो प्रीवियस जो डेटा था वो उतना खास नहीं था, अभी जो करंट डेटा है वो बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। जैसे कंपनी का R O E, return of equity बहुत शानदार है, आर ओ सी वो भी आपको शानदार देखने को मिलेगा पंद्रह परसेंट के ऊपर। नेट प्रॉफिट मार्जिन पाँच साल में जो नेगेटिव में चला गया था वो करंट ईयर में और लेटेस्ट ईयर में कंपनी 47% तक ग्रोथ किया, तो एक अलग लेवल में पॉजिटिविटी देखने को मिले है। और डेप्थ के बारे में बात करूँ तो डेप्थ यहाँ पे कम हो चुके हैं और मत सॉरी कम था, अभी इस बार कंपनी डेप्थ को बढ़ा दिया। कितना बढ़ा दिया चलो वो भी आपको दिखा देता हूँ। कंपनी का बैलेंस शीट में देखेंगे तो कंपनी का जो बोरिंग्स है वो मतलब उतना ज़्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिला। तो करंट जो सिचुएशन है अभी कंपनी का डेप्थ कितना है ना के बराबर 146 करोड़ के आसपास। तो यहाँ पे क्यों डेप्थ देख, ज़्यादा देखने को मिला है मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है। कोई बात नहीं, कंपनी की जो परफॉर्मेंस है उस हिसाब से देखा है तो कंपनी आगे बढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहा है, क्योंकि बिजनेस के ऊपर लगातार पैसा भी लगाते चले जा रहे हैं और कंपनी का बोरिंग्स भी बहुत हद तक कंपनी कम कर चुके हैं। अभी बोरिंग्स कम किया, वो कहाँ से किया वो मैं आपको बता दूं, कंपनी के जो फिक्स्ड एसेट है उसको बेचा, कंपनी के जो रिजर्व है उस रिजर्व को बेचा, तो उसके बाद कंपनी बोरिंग्स को एकदम जो तेरह हज़ार करोड़ के आसपास बोरिंग हुआ करता था, सत्रह हज़ार करोड़ के आसपास बोरिंग हुआ करता था, वो सिर्फ 146 करोड़ तक पहुंच चुके हैं। तो कंपनी के बोरिंग्स बहुत कम यहाँ पे देखने को मिला है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करना। और रही बात इस कंपनी के इन्वेस्टर के, तो प्रोमोटर से लेकर एफ एस डी एस पब्लिक हर किसी के पास अभी इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि कंपनी धीरे धीरे करके ग्रोथ कर रहे हैं और गवर्नमेंट भी रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस रखे हैं। 2030 में गवर्नमेंट का टारगेट है कि रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर 500 गीगावाट का टारगेट है। तो 500 गीगावाट का अगर टारगेट हो तो ये कहाँ से कहाँ तक जा सकते हैं आप सोच भी नहीं सकते। अगर कंपनी में दम है तो आगे बढ़ेंगे। तो मेरा जो एंट्री लेवल है वो एक्चुअली स्विंग ट्रेडिंग के ऊपर है, मतलब एक शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के ऊपर है। तो मैं यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट का स्ट्रेटजीज को यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे ट्रेडिंग वाला स्ट्रेटजीज को यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर आपको स्ट्रेटजीज के बारे में पता है तो मुझे जरूर कमेंट्स करना, और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक करना। और हाँ, ये मेरा खुद का ट्रेड है, प्लीज़ इसको देखकर ब्लाइंडली कल जाकर ट्रेड मत ले लेना, क्योंकि हर किसी का अलग अलग ओपिनियन है। आपके ओपिनियन के हिसाब से ट्रेड करना, आपके फंड रिस्क मैनेजमेंट को सामने रखकर ट्रेड करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है ADANI WILMAR। देखिए अदानी विल का विलमार के ऊपर मैं बहुत ज़्यादा मतलब थोड़ा सा चिंता में था। तो क्यों? देखिए कंपनी के ऊपर दो बार कंपनी प्रॉफिट एक्चुअली दो क्वार्टर में कंपनी लॉस किए थे। मैं एक बार आपको दिखा दूं, कंपनी देखिए दो हज़ार, सॉरी क्वार्टर वन में जो डेटा आया क्वार्टर वन में, तो वो देखिए रिजल्ट 79 करोड़ का लॉस हुआ था। क्वार्टर टू में कंपनी वन थर्टीन थर्टी वन करोड़ के आसपास लॉस किया। अभी देखिए करंट जो ईयर में कंपनी का रिजल्ट आया बहुत शानदार देखने को मिला। तो यही मैं आ, सोच रहा था कि कंपनी फिर से रीबैक कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो फाइनली कंपनी का रीबैक हुआ, और रीबैक किस बेसिस में हुआ, कंपनी का सेल्स बढ़ा। तो सेल्स तो बड़ा ठीक है, कंपनी एक्सपेंस को मेंटेनेंस किए, उस बेसिस में कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ देखने को मिला। पिछले बार, पिछले दो बार कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन सिर्फ वन परसेंट था, वो बढ़ के हो चुके चार परसेंट। तो इसके मतलब फिर से कंपनी रीबैक किया है, और इस रीबैक होने के बाद कंपनी के ऊपर फिर से एक मैसिव मोमेंटम जर्नी होने का चांसेस है। अभी तक उस तरीके से कुछ सिचुएशन तो देखने को नहीं मिला। मेरा जो ट्रेड है वो मैं आपको बता दूं, कुछ इस तरीके से रेंज बना था, एक बार, दो बार, तीन बार बाइंग कैंडल बना, एक रेंज क्रिएट हुआ और रेंज बना थर्टी टू परसेंट के आसपास। तो जब भी इस तरीके से कोई रेंज बने तो आपको हमेशा याद रखना होगा, नीचे लेवल को जब टेस्ट करेगा तो नीचे आएगा तो यहाँ पे टेस्ट किया, उसके बाद धीरे धीरे करके ऊपर जाने का वो कोशिश करेंगे। तो फाइनली यहाँ पे देखिए कंपनी रिटेस्ट करने के बाद धीरे धीरे करके वो ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। तो जरूर रिक्वेस्ट करूंगा इस कंपनी के ऊपर रिसर्च करके काम करना, इस कंपनी के ऊपर स्टडी करके काम करना, तभी आपको सब कुछ डेटा क्लियरली देखने को मिलेगा। तो मेरा एंट्री लेवल तो यहाँ पे है, तो मैं इंतजार कर रहा हूँ जब मौका मिलेगा, सॉरी जब, आ, जब इस कंपनी का टाइम होगा वो तो प्रॉफिट देंगे, अगर प्रॉफिट ना दे फिर भी देखा जाएगा क्योंकि कंपनी लॉस मेकिंग से कंपनी प्रॉफिट में अभी आ चुके हैं, तो चांसेस है कंपनी फिर से रिकवरी करने का। क्योंकि इसलिए इस इंस्टीट्यूशन भी देखिए इस कंपनी के ऊपर जो होल्डिंग था वो होल्डिंग अभी, अ, उतना ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इंस्टीट्यूशन होल्डिंग इसलिए नहीं रख पाए क्योंकि प्रोमोटर ने पहले ही 75% से ज़्यादा होल्डिंग को लेकर बैठे हुए हैं। तो प्रोमोटर माल बेचेंगे तब ना इंस्टीट्यूशन माल खरीदारी करेंगे। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर डिसीजन लेने से पहले सारी चीज़ों को एक बार वॉच करना। और रही बात इस कंपनी के कैपेक्स का, तो इस बार कंपनी हाईएस्ट कैपेक्स बढ़ा चुके हैं 799 करोड़ के आसपास, जो पिछले बार कंपनी का कैपेक्स था, आ, six, six seventy, sorry, six seventy four crore के आसपास। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है अक्षर स्पिनटेक्स लिमिटेड। तो एक 122 करोड़ का कंपनी है। तो कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, इस बात को सबसे पहले देखना, क्योंकि ऐसे नहीं कि कंपनी के ऊपर मैंने जो अपडेट आपके साथ शेयर किया, जो BONUS का अपडेट है, हर 5 शेयर के बदले एक शेयर आपको कंपनी देने वाला है और वो भी 8 तारीख को मिलने वाला है। तो इसको देखकर खुश मत हो जाना, कंपनी के ऊपर एक बार स्टडी करके काम करना, क्योंकि सारे पॉइंट्स कंपनी के आ, आपको ग्रोथ देने के लिए और आपको बर्बाद करने के लिए भी बन सकते हैं। तो एक बार रिसर्च करके ही काम करना। वीडियो में जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।